परिचय आपकी जन्विदिन पर आपके एक दोस्त ने चौकलेट दी है एक अन्य दोस्त चौकलेट का एक और डिबबा देता है तब आपके पास कितने चौकलेट्स हैं? डिबबा खोले बगएर हम कुल चौकलेटों की संख्या नहीं जान सकते हैं ऐसी स्थिति में हम चौकलेट की अग्याद संख्या के लिए चरका प्रयोग करते हैं इस समीकरण को हल करके चौकलेट की अग्याद संख्या ग्याद कर सकते हैं इस पाट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे समीकरण हल करना लंबाई और दूरी से सम्बंधि समस्याओं में इसका प्रेयोग करना समीकरण एक गणितिये कथन जिसमें दो व्यांजक हो और जिसे समता के चिन्ह से अलग किया हो उसे समीकरण कहते हैं समदा के चिन्ह के बाएं तरफ के व्यांजक का मान चिन्ह के दाएं तरफ के व्यांजक के मान के बराबर होता है समीकरण के कुछ उधारण है एक या तोनों व्यांजकों में चर हो सकते हैं जब किसी समीकरण में केवल एक चर हो, तो उसे एक चर वाला समीकरण कहते हैं, जैसे यदि किसी समीकरण में दो चर हो, तो उसे दो चर वाला समीकरण कहते हैं, जैसे रैखिक समीकरण यदि किसी समीकरण में चर एक्स की अधिक्तम खात एक हो तो इसे रहखिक समीकरण कहते हैं जैसे दूसरे शब्दों में रहखिक समीकरण में सिर्फ रहखिक बहुपद होते हैं समी करण के पक्ष समता चिन के बाएं तरफ के व्यांजक को LHS और दाएं तरफ के व्यांजक को समी करण का RHS कहते हैं। LHS और RHS समी करण के पक्ष होते हैं। समी करणों के हल। X जमा 3 बराबर 12 के हल नहीं हैं क्योंकि वे समी करण को संतुष्ट नहीं करते हैं। समी करण को हल करना समी करण के संतुलन को बनाए रखने के लिए हम समी करण के एक पक्ष में जो संक्रिया करें उसे दूसरे पक्ष में भी अवश्य करना चाहिए। किसी समी करण को हल करने का यह मूल भूत नियम है। हमने देखा है कि पक्षान तरण विधी किसी समी करण को हल करने की सबसे सुविधा जनक विधी है। इस विधी को अपनाने के लिए निम्नलिखित नियमों का प्रयोग किया जाता है। किसी समीकरण का कोई पद जिसे एक पक्ष से दूसरे पक्ष में इस्थानांतरण या पक्षांतरण किया जा सकता है, अपना चिन बदल देता है. जैसे यदी एकस घटा बारा बराबर पांच तो एकस बराबर पांच जमा बारा, यदी एकस जमा एक बराबर कोश्ठक में घटा दो एकस, तो एकस जमा दो एकस बराबर कोश्ठक में घटा एक, एक पक्ष में यदी संख्या से किसी चर या अचर में विभाजन किया जा रहा तो पाक्षान्तरण के बाद उसे संख्या से गुड़न किया जाएगा। इसके उलड़ भी सत्य है। जैसे पांच एक्स बराबर दस हो जाता है एक्स बराबर दस गुड़ा पांच बराबर पचास के। पाक्षान्तरण कर दिया गया है। दोनों पक्ष में चरवाले समीकरण। उधारण एक्स घटा तीन बराबर पांच। जमा पांच एक्स को हल कीजिए। हल। निम्न समीकरण की गड़ना करने पर हमें प्राप्थ होगा एक्स बराबर कोश्ठक में घटा दो। जटिल समीकरण। उधारण एक। ए बटे तीन जमा एक बटे चार बराबर ए बटे दो घटा दो बटे पांच। हल। निम्न समीकरण की गड़ना करने पर हमें प्राप्थ होगा कोश्ठक में घटा बीज ए बराबर कोश्ठक में घटा अठात्तर। शब्द समस्याएं उधारण एक। एक संख्या दूसरी की आदि है। दूनु संख्याओं का यूग छै है। तो संख्याओं ग्याद कीजिए। हल। मान लिजिए कि उन में से एक संख्या x है। हताहा दूसरी संख्या बराबर x बटा दो। दोनों संख्याओं का यूग बराबर 6। इस प्रकार x जमा x बटादो बराबट 6 यानी 3x बटे दो बराबट 6 या x बराबर बारा बटे 3 बराबट 4 संख्याह चार और दो है जाजें दोनों संख्याओं का योग 6 है इस प्रकार उत्तर सही है शब्द समस्या उदहरन तो, किसी भिन्न का अंश हर से तीन कम है यदि अंश में एक का योग किया जाए तो हर में तीन की वृध्धी होती है और भिन्न एक बटा दो के बराबर हो जाता है असली भिन्न का पता कीजिए हल, मान लिजिए कि असली भिन्न का हर एक्स है यदि अंश हर से तीन कम है तो अंश बराबर एकस घटा तीन असली भिन बराबर एकस घटा तीन बटे एकस नए भिन का हर बराबर एकस जमा तीन नए भिन का अंश बराबर कोश्टक में एकस घटा तीन जमा एक बराबर एकस घटा दो नए भिन बराबर एकस घटा दो बटे एकस जमा तीन नया भिन हो जाता है एक बटा दो इस प्रकार कोश्टक में एकस घटा दो बटे कोश्टक में एकस जमा तीन बराबर एक बटा तो निम्न समी करण की गड़ना करने पर हमें प्राप्त होगा एकस बराबर साथ इसलिए चुकि असली भिन एकस घटा तीन बटे एकस बराबर चार बटे साथ है जाचे असली अंश जमा एक और असली भाजक जमा तीन होगा, जो की बराबर होगा एक बटे दो के, अताह यह समीकरण संतुलित है शब्द समस्या उधारण तीन यदि दो संख्याओं का योग 35 है और उनका अंतर 13 है तो संख्याओं ग्याद कीजिए हल, मान लिजिए की एक संख्या X है, अताह दूसरी संख्या कोश्ठक में 35 घटा X होगी दोनों संख्याओं का अंतर 13 है तो समीकरण होगा कोश्ठक में 35 घटा X घटा X बराबर 13 इसे हल करने पर हमें X बराबर 11 प्राप्थ होगा दो संख्याओं 11 और 24 है चाचें दोनों संख्याओं का योग बराबर 11 जमा 24 पराबर 35 दोनों संख्याओं का अंतर बराबर 24 घटा 11 बराबर 13 अता उत्तर से ही है उधारण दो संख्याओं का अनुपाद 3 अनुपाद 4 है दोनों संख्याओं का योग 56 है तो संख्याओं ग्याद कीजिए हल मान लीजे की संख्याओं 3 एक्स और 4 एक्स है इनका योग 56 है 7 एक्स बराबर 56 एक्स बराबर 8 इसलिए संख्याओं 3 गुणा 8 बराबर 24 और 4 गुणा 8 बराबर 32 हैं उम्र संबंधी समस्या उधारण 1 अनिल अजित से 9 वर्ष बड़ा है दस वर्ष पश्चाद अनिल की उम्र उसके दूग नी होगी जितनी उम्र अजित की 10 वर्ष पहले थी उनकी वर्तमान उम्र ग्याद कीजिए हल मान लिजिए कि अजित की वर्तमान उम्र X है दी गई सारणी को देखिए इस प्रकार बराबर X जमा 19 समस्या में कहा गया है कि अपसे 10 वर्ष पश्चाद अनिल की उम्र उसके दूग नी होगी जितनी उम्र अजित की 10 वर्ष पहले थी आज से 10 वर्ष बाद अनिल की उम्र बराबर X जमा 19 समी करण एक आज से 10 वर्ष पहले अजित की उम्र बराबर X घटा 10 समी करण तो अताहा इसे हल करने पर हमें प्राप्त होगा X बराबर 49 उनकी वर्तमान उम्र है अनिल बराबर 48 वर्ष अजित बराबर 49 वर्ष जाचें आज से 10 साल बाद अनिल 58 वर्ष का होगा अजित की 10 साल पहले उम्र थी 29 वर्ष जाच 58 बराबर 2 गुणा 29 यहां LHS बराबर RHS लंबाई और दूरी की समस्या उदारन तो एक आयत की लंबाई उसकी चोड़ाई से 6 इकाई अधिक है इसका परिमाब 20 इकाई है इसकी लंबाई और चोड़ाई ग्याद कीजिए हल मान लीजिये की आयत की चोड़ाई X इकाई है अताहा लंबाई बराबर X जमा 6 चोड़ाई दो कोश्टक में लंबाई जमा चोड़ाई बराबर परिमाब क्यूंकि परिमाब 20 इकाई है इसलिए लंबाई जमा चोड़ाई बराबर 10 इकाई होगी इस प्रकार X जमा कुश्ठक में X जमा 6 बराबर 10 या 2X जमा 6 बराबर 10 इसलिए 2X बराबर 4 और X बराबर 2 चौड़ाई बराबर 2 एकाई लंबाई बराबर 2 जमा 6 बराबर 8 एकाई लंबाई बराबर 8 एकाई आयो सम्बंधी सवस्या उधारण दो इस्थानों A और B के बीच 240 किलोमीटर की दूरी है एक मोटरसाइकल एक बिंदू A से और एक पदियात्री एक बिंदू B से A की ही समय से प्रारंब होते हैं मोटरसाइकल की चाल पदियात्री की चाल से 15 गुणा धिक है प्रारंब करने के 3 घंटे बाद एक बिंदू M पर दोनों मिले बिंदू A बिंदू B से कितना दूर है हल कुल दूरी 240 किलोमीटर है पान लीजिये कि पदियात्री X प्रती घंटा की चाल से चलता है कुल दूरी बराबर 240 किलोमीटर पदियात्री द्वारा तै की गई दूरी जमा मोटरसाइकल द्वारा तै की गई दूरी बराबर 240 किलोमीटर इसे हल करने पर हमें मिलेगा X बराबर 5 वे एक बिंदू M पर मिलेंगे जो B से 15 किलोमीटर और A से 225 किलोमीटर दूर है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं एक या एक से अधिक चरों वाले दो बीजिये वेंजकों के बीच समधा कथन को समीकरण कहते हैं यदि किसी समीकरण में किसी चर यानि S की अधिक तमखात एक है तो इसे रैकिक समीकरण कहते हैं समीकरण को सत्य बनाए रखने के लिए समीकरण के एक पक्ष में की जाने वाली संक्रिया दूसरे पक्ष में भी करनी चाहिए पक्षान्तरण विथी 1. कोई पद समीकरण के एक पक्ष से दूसरे पक्ष में पक्षांतरित किया जा सकता है, लेकिन उसका चिन्न परिवर्तित हो जाएगा 2. यदि किसी एक बक्ष के चर या चर में किसी संख्या से विभाजन किया जा रहा है, तो बक्षांतरण के पश्चात दूसरे बक्ष में उस संख्या से गुड़न होता है 3. किसी समीकरण को हल करते समय, हम निम्न चरण प्रयोग में लाते हैं, अज्यात को चिनित करते हैं, दिये गए तत्यों को पहचानते हैं, दिये गए संबंधों के आधार पर समीकरण बनाते हैं. समीकरण को हल करके अज्यात का मान करते हैं.